टीवी सीरियल गुम है किसी के प्यार में आच्छात के एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि कैसे अपने घर से बिदा होकर के पाकी पहुंच जाएगी समराट के घर यानि कि अपनी ससुराल जहां पर उसे बार बार आ रही होगी विराट के याद उसका घर उसका कमरा उसक भाई दे के हर एक चीज उसे विराट की ही याद दिलाती है अपने प्यार को याद करते करते पाकी अपनी सोहागराच से पहले विराट को लगाएगी कॉल और फोन पर बात करते करते वो विराट को अपने दिल का हाल बताएगी और कहेगी कि विराट प्यार जिंदगी में एक ही बार होता है और मुझे भी सिर्फ एक ही बार हुआ है विराद तुमसे दिल कर रहा है कि मैं जोड़-जोड़ से चिलाओं और सब को बताओं I love you विराद, I love you, मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ और तुम्हारे सिवा मैं किसी और से प्यार करने का सोच भी नहीं सकती पाके की ये सारी बाते सुनकर विराद काफी जादा शौक रह जाता है क्योंकि अब तो पाके की शादी हो चुकी है उसके भाई समराट से अगर पाके ने कोई भी गलत कदम उठाया तो उसका सीधा असर समराट की जिन्दगी उसके खुशियों पर पड़ेगा विराद फोन पर चुपचाप खड़ा रहता है और पाकी आगे बोलते हुए कहती है विराट मैंने सिफ तुमसे प्यार किया है मैं किसी और के बारे में सोच भी नहीं सकती खासता और से तुमारे भाई के बारे में तो बेकुल भी नहीं जैसे ही पाकी विराठ से ये सारी बातें कर रही होती है पीछे से समराठ आ जाता है विराठ पाकी की सारी बातें सुन लेता है यानकि सुहाग रात हो गई है समराठ की बुरी तरह से बरबार क्योंकि यहां पर उसकी बीवी का सबसे बड़ा सच निकल कर सामने आया है और एक कैसा सच जिससे शायद दोनों भाईयों के बीच की सारी बॉंडिंग दोनों भाईयों के बीच का प्यार सब कुछ तबाह हो जाएगा लेकिन जब समराट को पाकी और विराट के रिष्टे की सच्छाई पता चल चुकी है ऐसे में देखना होगा बहुत दल्चस कि आगे समरा पाकी को छोड़ता है या फिर उसके साथ अपनी जिन्देगी बनाने का नाया फैसला करता है यह देखना होगा बेहद इंट्रस्टेंग